Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो प्लीज़ इनको लाइक, share और subscribe करना ना भूलें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम करेंगे कक्षा आठ की कार्यपुस्तिका जो पाठ आधारित है, इसके कार्यपत्रक। इसमें हम करेंगे पाठ तीन सच्ची वीरता, इसके कार्यपत्रक पहले से शुरू करते हैं। इसमें प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखते हुए इनका वाक्य प्रयोग कीजिए। इसमें मुहावरे दिए गए हैं कुछ, जैसे कि हृदय का खिलना, इसका अर्थ है प्रसन्न होना। कक्षा में प्रथम आने पर मीरा का हृदय खिल उठा। अंधेरे में तीर चलाना, मतलब इसका अर्थ है अनुमान लगाना। पुलिस ने अंधेरे में तीर चलाया और चोर पकड़ा गया। धब्बा लगना, किसी पर दोष लगना। मोहन ने चोरी करके अपने पिता के नाम पर धब्बा लगा दिया। डर से अधमरा होना, अर्थ है बहुत अधिक डर जाना। कमरे में सांप देखकर वह डर से अधमरा हो गया। रंग बदलना, अपनी बात पर स्थिर ना रहना। दहेज की बात आते ही वर पक्ष के रंग बदल गए। इसके बाद इसी कार्यपत्रक में नीचे दिए गए हैं कि नीचे दिए गए वाक्यों की सहायता से उपयुक्त मुहावरे बनाइए और उनके अर्थ लिखिए। इसमें कुछ सेंटेंस दिए गए वाक्य, जैसे आज विद्यालय में अवकाश होने के कारण वह घोड़े बेचकर सो रहा है। तो इसका मुहावरा बनेगा घोड़े बेचकर सोना, जिसका अर्थ है निश्चिंत हो जाना। फिर है कक्षा में प्रथम स्थान लाने के लिए आकाश ने आकाश पाताल एक कर दिया। इसका मुहावरा बनेगा आकाश पाताल एक कर देना, इसका अर्थ है बहुत प्रयास करना। फिर है विद्यालय परिसर में सांप आता देख उसका कलेजा कांपने लगा। इसमें मुहावरा है कलेजा कांपना और इसका अर्थ है डर जाना। फिर है झूठी झूठी बातें बताकर किसी का कान भरना बुरी बात है। इसमें मुहावरा बनेगा कान भरना और इसका अर्थ है चुगली करना। यहाँ पर हमारा कार्यपत्रक एक जो है वो ख़त्म हो गया है। इसके बाद हम देखते हैं कार्यपत्रक दो। इसमें नीचे दिए गए वाक्यों के आधार पर अधूरे मुहावरे को पूर्ण कीजिए। नौकरानी से टी सेट टूट जाने पर मालकिन एकदम आग डैश हो गई, तो इसमें आएगा बबूला, मतलब आग बबूला हो गई। मोहन बहुत बढ़ चढ़कर बातें कर रहा था, जब मैंने उसे आड़े डैश लिया तो उसकी बोलती डैश हो गई। तो इसमें आएगा आड़े हाथों लिया तो उसकी बोलती बंद हो गई। फिर है तृतीय श्रेणी में स्नातक कौशलेंद्र को क्लर्क की नौकरी क्या मिली, मानो अंधे के हाथ डैश लग गई। तो इसमें आएगा अंधे के हाथ बटेर लग गई।
राम इतना सीधा है कि कोई भी उसकी आंखों में डैश झोंक सकता है, तो इसमें आएगा आंखों में धूल झोंक सकता है। रमेश को तो कल की घटना की कोई जानकारी ही नहीं थी, वह तो बस अंधेरे में डैश चला रहा था, तो इसमें आएगा अंधेरे में तीर चला रहा था। इसके बाद है दिए गए शब्दों में से प्रत्यय अलग करें और उन प्रत्ययों से एक नया शब्द भी बनाएं। इसमें शब्द दिया गया है सामाजिक, प्रत्यय है इसमें एक और नया शब्द है इसमें धार्मिक। इसी प्रकार घुमक्कड़, इसमें प्रत्यय अक्कड़, इससे नया शब्द बना है भुलक्कड़। महत्व, इसमें प्रत्यय तव, इससे अलग शब्द बना है व्यक्तित्व। दयालु, इसमें प्रत्यय है आलू, इसी प्रकार का नया शब्द है कृपालु। घबराहट, इसमें प्रत्यय है आहट, इसी से नया शब्द बना है चिल्लाहट। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा ये जो दूसरा कार्यपत्रक है ये भी समाप्त हो गया। अब हम चलते हैं इसी पाठ के तीसरे कार्यपत्रक की ओर। इसमें है कि नीचे बॉक्स में दिए गए शब्दों में कुछ शब्द तत्सम हैं, कुछ तद्भव, कुछ देशज तथा कुछ विदेशी। अब है कि उन्हें उत्पत्ति के आधार पर अलग अलग सूची में लिखिए। ये हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनको हमें सारणी में लिखना है, जैसे तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। अब जैसे है तत्सम में आएंगे अग्नि, आम्र, आंगल, अकस्मात, आलस्य और एकादश। तद्भव में आएंगे आग, पीठ, सोना, विद्युत और तमाशा। देशज में आएंगे खिचड़ी, आदत, खुरपी, बिजली, मड़ई, दरिया और शेखी। विदेशी में आएंगे क्रिकेट और ड्राइवर। तो साथियों यहाँ पे हमारा ये तीसरा कार्यपत्रक भी समाप्त हो गया है। अब हम चलते हैं इसके चौथे कार्यपत्रक की ओर। चौथे कार्यपत्रक में इसमें देश प्रेम या देशभक्ति पर शिक्षक की मदद से एक पोस्टर या कोलाज का निर्माण कीजिए और अपने पोस्टर या कोलाज के विषय में एक अनुच्छेद लिखना है। अनुच्छेद यहाँ पर लिखना है, पोस्टर यहाँ बनाना है। तो साथियों ये आप अपनी इच्छा से कोई भी बना सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा दो चार लाइनें लिख सकते हैं। इसके बाद है कार्यपत्रक पाँच। कार्यपत्रक पाँच में कमल, पुष्प, मोर, पक्षी आदि राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह हैं। कुछ अन्य राष्ट्रीय प्रतीक चिन्हों के चित्र एकत्रित कीजिए और उन्हें निर्दिष्ट स्थान पर चिपकाइए और उनके विषय में कुछ पंक्तियाँ लिखिए। तो मैंने कुछ इसमें चित्र चिपकाए हैं, उनके विषय में लिखा है। जैसे भारत का राज्य चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ की अनुकृति है, जो सारनाथ के संग्रहालय में सुरक्षित है।
फिर है राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में समान अनुपात में तीन क्षैतिज पट्टियां हैं, केसरिया रंग सबसे ऊपर, सफ़ेद बीच में और हरा रंग सबसे नीचे है। फिर है भारतीय मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, जिसका चमकीला नीला सीना और गर्दन होती है तथा मनमोहक कांस्य हरा 200 लंबे पंखों का गुच्छा होता है। फिर है कमल भारत का राष्ट्रीय पुष्प है और इसका प्राचीन भारत की कला और गाथाओं में विशेष स्थान है। तो यहाँ पर साथियों इसका कार्यपत्रक पाँच भी समाप्त हो गया। अब हम देखते हैं इसका अंतिम कार्यपत्रक सच्ची वीरता पाठ का। इसमें छह कार्यपत्रक थे टोटल, तो ये इसका अंतिम है। आभूषण को गहना भी कहा जाता है। इसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों को क्या कहा जाता है उनके सम्मुख स्थान पर लिखना है। अतिथि, मेहमान, इशारा, संकेत, जहर, विष, फसल, उपज, क्षमता, सामर्थ्य, शिक्षक, अध्यापक, ऋणी, कर्जदार, सुकुमार, कोमल, निवेदन, प्रार्थना, पर्यावरण, वातावरण, न्यायाधीश, जज, आश्रय, सहारा। अब हम देखते हैं इसमें दिया गया है कि आप सच्चा वीर बनने के लिए कौन-कौन से अच्छे कार्य करेंगे, सोचकर नीचे दी गई खाली पंक्तियों में लिखिए। साथियों आप इसमें जो आपको अच्छा लगे वो आप लिख सकते हैं, मुझे जो ठीक लगा मैंने लिखा, आप इसमें कुछ और भी लिख सकते हैं। सच्चा वीर बनने के लिए हम अप, हमें अपने अंदर, इसमें आएगा हमें, यहाँ पे गलती से मात्रा रह गई है, हमें अपने अंदर धैर्य, साहस और स्वाभिमान जैसे गुणों का विकास करेंगे, नहीं करना चाहिए होगा, वैसे मैंने ठीक लिखा था पहले। हम सच्चा वीर बनने के लिए हमें सदैव सच्चाई का साथ देना चाहिए और किसी भी कार्य को करने में आलस्य नहीं करना चाहिए। तो साथियों यहाँ हमारे पाठ के कार्यपत्रक समाप्त हो गए हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई पाठ के कार्यपत्रक के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार।